हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शिवानी, वेलकम है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, जितने भी आईटीआई के स्टूडेंट हैं, खास करके चाहे वो एग्ज़ाम वाले स्टूडेंट हों जो कि फेल हो गए हैं, जिनका एग्ज़ाम होना है, या जो फेल हो गए हैं जो रिजल्ट का वेट कर रहे हैं, ये दोनों के लिए आज मैंने कंबाइंड वीडियो बनाया है, क्योंकि दोनों का जो है कंबाइंड ही जो बातें कुछ जो है वो पता चली हैं, कुछ अपडेट्स आई हैं दोनों के रिलेटेड, इसलिए मैंने सोचा दोनों के लिए एक जो है कंबाइंड ही वीडियो बना देते हैं, क्योंकि छोटी छोटी जो है अपडेट है लेकिन दोनों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ये दोनों एक ही सेशन के स्टूडेंट हैं, इसलिए एक ही वीडियो जो है दोनों के लिए ठीक रहेगा। देखिए, बात यह है कि मैं किस लिए बोल रही हूँ कि कंबाइंड है, क्योंकि आपका एक एक फेल का स्टूडेंट का एग्ज़ाम होना है और एक फेल स्टूडेंट का रिजल्ट आना है। देखिए, ये दोनों एक दूसरे पे depend है, जब तक एक चीज़ नहीं होगा कंप्लीट तब तक दूसरा चीज़ नहीं हो सकता है, या फिर जब तक एक कंप्लीट नहीं होगा तब तक दूसरा कंप्लीट नहीं होगा। तो दोनों के लिए आपको एक, अगर आप एग्ज़ाम देने स्टूडेंट है तो रिजल्ट का वेट करना पड़ेगा, रिजल्ट के स्टूडेंट है तो एग्ज़ाम के लिए वेट करना पड़ेगा। किस चीज़ के लिए आपको पहले वेट करना पड़ेगा और कौन सी चीज़ पहले करवाई जाएगी, कैसे depend है, उसके बारे में अपडेट आपको पूरी डिटेल में आज देने वाली हूँ, क्योंकि बहुत बड़ी न्यूज़ आई है आप लोगों के लिए। दोनों स्टूडेंट सुनिएगा ध्यान से। देखिए, परीक्षा का संभावना जो था वो भी बहुत ज़्यादा घट गया है। ठीक है, परीक्षा के लिए भी आपको काफ़ी वेट करना पड़ेगा और जो भी बीच में एक दो महीने का टाइम था, मैंने बोला था या फिर सभी लोग बोल रहे थे कि जो है दृष्टि को करवा देना चाहिए, दो दो महीने का जो बीच में है उसमें देखिए परीक्षा होगी कि नहीं होगी, संभावना कितनी है अभी, क्योंकि ये जो रिजल्ट और ये एग्ज़ाम का जो कंबाइंड अपडेट आया है वो काफ़ी खतरनाक है। ठीक है, चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसी ही पल पल की खबर आपको मिलती रहेंगी मेरे चैनल के माध्यम से। कोई भी प्रॉब्लम है आप लोग को तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप लोग पूछ सकते हैं। अपने अपने स्टेट का नाम आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बता दीजिएगा, क्योंकि इससे मुझे पता चलता है कि कौन कौन से स्टेट के स्टूडेंट हैं जो कि मेरे वीडियो को फॉलो कर रहे हैं, ताकि आपके स्टेट की कोई पर्सनल अगर अपडेट आती है तो मैं ज़रूर शेयर कर दूँगी। ठीक है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि जो मैंने बोला कि दोनों एक दूसरे पे depend है, वो कैसे है। ऐसा तो नहीं एक साथ क्यों नहीं हो सकता, एक साथ होना चाहिए। देखिए, एक तरफ जो है रिजल्ट अपडेट हो रहा है, हो रहा है, हो रहा है, ठीक है, जब तक होना है होए, इसी बीच में साथ साथ एग्जाम भी ले ले डिस्ट्रिक्ट, ऐसा क्यों नहीं हो सकती? ये क्या मामला क्या है, क्या गड़बड़ी हो रही है, क्या दिक्कतें हो रही है? देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जितने स्टूडेंट फेल हैं, जिनका कि कम नंबर से वो फेल हुए, उनको ग्रेस मार्क्स दिया जा रहा है, आप लोगों को अच्छी तरीके से पता है। और मैंने नंबर भी बता दिया दूसरे वीडियो में, मैं हर वीडियो में एक ही चीज़ रिपीट नहीं करूँगी। कितना नंबर में आपको ग्रेस मार्क्स मिलेगा वो आपको ऑलरेडी से पता है, अगर नहीं पता है तो आप दूसरे वीडियो को चेक कर सकते हैं। देखिए, जो आप लोगों का ग्रेस मार्क्स मिल रहा है, यानी कि जिसमें आप लोग का रिजल्ट आने वाला, रिजल्ट अपडेट होने वाला है, वो डेली अपडेट किया जा रहा है। ठीक है, अभी तक में दो महीने हो गए डिस्ट्रिक्ट को अनाउंस किए हुए कि रिजल्ट मैं अपडेट कर रहा हूँ, अपडेट होना शुरू हो चुका है। अभी तक मैं कम से कम मुझे लगता है फोर्टी परसेंट या फिर फोर्टी से थर्टी परसेंट ही रिजल्ट अपडेट हुए हैं। अभी भी sixty percent seventy percent student का नहीं ही हुआ है। ठीक है, आप लोग नीचे कमेंट में बताइएगा कि कौन कौन से स्टूडेंट का हुआ है और कितने स्टूडेंट का हुआ है। अगर आपका नहीं हुआ है, आपके दोस्तों का हो गया है, आपके जो है सेंटर में किसी का हो गया है, तो आप ज़रूर बताइए। इससे मुझे भी आइडिया मिलेगा कि किनका किनका अपडेट हुआ है या नहीं हुआ है। तो काफ़ी स्टूडेंट जो अभी आप जो कमेंट करते हैं वो सेम ही चीज़ बोलते हैं, मैम नहीं हुआ है अपडेट, नहीं हुआ है रिजल्ट ओपन नहीं हो रहा है, सेम ही आ रहा है। तो मुझे तो ऐसा लगता है कि अभी तक फोर्टी परसेंट से ज़्यादा स्टूडेंट का रिजल्ट अपडेट ही नहीं हुआ है। तो देखिए दो महीने में जब इतना कम हुआ है तो अभी अगर हंड्रेड परसेंट की अगर बात करें तो मुझे लगता है कम से कम दो महीने तो लगेंगे। अगर कितना भी फास्ट डीजीटी करेगी तो दो महीने तो लग ही जाएंगे। और जब तक मैं आपको बता दूं कि आ, मैंने इसलिए बोला था कि दोनों एक दूसरे पे depend है, जब तक ये रिज़ल्ट कंप्लीट नहीं हो जाता है तब तक जो है एग्ज़ाम की संभावना बहुत ही कम है। जब तक रिज़ल्ट नहीं आ जाता है तब तक एग्ज़ाम नहीं होगा। ये मैं आप लोग को नाइन्टी फाइव परसेंट गारंटी के साथ कह सकती हूँ। पाँच परसेंट का मुझे नहीं पता, हो सकता है पाँच परसेंट में थोड़ी सी संभावना हो जो कि डिस्ट्रिक्ट करा दे परीक्षा, उसमें देखिए सब खुश होंगे, हम लोग भी खुश होंगे और जितने स्टूडेंट हैं उनको तो खुशी मिलेगी ही मिलेगी। ठीक है, तो ये पाँच परसेंट ही संभावना है। नाइन्टी फाइव परसेंट है कि जब तक रिजल्ट पूरे तरीके से सभी स्टूडेंट का नहीं आ जाता है तब तक एग्ज़ाम नहीं होगा। अब देखिए कि जब इतने दो महीने से रिजल्ट अपडेट किया जा रहा है तो अभी तक में सिर्फ फोर्टी परसेंट स्टूडेंट का हुआ है, तो सिक्सटी परसेंट मान लीजिए, ठीक है हम कह देते ज़्यादा इसको बढ़ा भी देते, फिफ्टी परसेंट का हो गया है, फिफ्टी परसेंट ही बाकी है, ठीक है मान लीजिए, तो ठीक है फिफ्टी परसेंट का कम से कम दो महीने तो लगेंगे ना, दो महीने तो हो गए, दो महीने में फिफ्टी परसेंट का ही हुआ है, तो अभी क्या लगता है कि अब आपको एक दो दिन में सभी स्टूडेंट का आ जाएगा रिजल्ट? ऐसा तो मुझे नहीं लग रहा है, क्योंकि रोज़ डेली अपडेट किया जा रहा है, डेली अपडेट किया जा रहा है, डेली दो चार स्टूडेंट का, दस स्टूडेंट का या सौ का, हज़ार का, लेकिन आखिर पूरे ऑल इंडिया में इतने सारे स्टूडेंट हैं और बहुत सारे स्टूडेंट जो है फेल किए थे इस बार, ठीक है, तो इस तरीके की जो है समस्याएं आ रही हैं। और एग्ज़ाम की बात अगर रह गई तो देखिए अभी रिज़ल्ट जो है अभी दो महीने तक आएगा ही नहीं, या फिर तीन महीने तक अभी रिजल्ट अपडेट ही नहीं होगा। इस पर डीजीटी ने एग्ज़ाम के बारे में अभी कुछ सोचा ही नहीं है, ठीक है, ना ही डीजीटी डीजीटी ने बोला है कि अभी मैं इस पर जो है पूरी तरीके से कार्रवाई कर रहा हूँ, जो भी यानी कि जो भी चीज़ें हैं वो जल्दी से जल्दी करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन जल्दी तो होने वाला है नहीं, ठीक है। क्यों नहीं होने वाला है, देखिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि डीजीटी का जो जहाँ पे एग्ज़ाम्स लिया जाता है, जो लोग एग्ज़ाम कन्वर्ट कराते हैं, उन सभी का जो है आ, मैं आपको बता दूँ कि सभी को जो है चेंज कर दे, क्योंकि बहुत ज़्यादा जो है फ्रॉड किया गया था। यानी कि मैं आपको बता दूँ, फ्रॉड का मतलब ये है कि जितने भी स्टूडेंट थे जो कि फेल थे, उन स्टूडेंट फेल को भी पास कर दिया गया था, उनका जो है नंबर बढ़ा दिया गया था। बहुत ज़्यादा जो इस तरीके का जो है फ्रॉड किया गया था स्टूडेंट के साथ, पैसे वगैरह लेकर के इस तरीके से। तो उन सभी जितने भी स्टाफ थे जो जिन्होंने ये सारी चीज़ें की थी, उनको सभी स्टाफ को चेंज कर दिया गया था और नए नए स्टाफ को लाया गया है, ठीक है। तो ये नए नए स्टाफ जो आए हैं उन सभी स्टाफ को थोड़ा सा जो है टाइम लग रहा है, ठीक है, टाइम लग रहा है थोड़ा सा सारा कुछ सेट करने में। लेकिन अभी जो है फ़िलहाल में मेन स्टूडेंट के एग्ज़ाम के को लेकर के ज़्यादा सोचा जा रहा है, जो कि अगस्त से शुरू है, और ख़ास करके लेफ्ट ओवर ट्रेनिंग के के लिए ज़्यादा सोचा जा रहा है, जो कि अभी परीक्षा चल रही है और ये पूरा मई चलने वाला है। क्या पता अभी कुछ स्टूडेंट छूट छूट जाए तो जून में भी चले, लेकिन अभी जून का कुछ पता नहीं है। मई तो हंड्रेड परसेंट पूरा मई चलने ही वाला है, ठीक है। तो ये अभी और अगस्त से फिर मेन स्टूडेंट का एग्ज़ाम शुरू है। तो देखिए मैंने बोला था, या सभी लोग बोल रहे हैं कि देखिए जिस दो महीने का जो टाइम बचता है मई के बाद जून और जुलाई, ये दो महीने में करा लेना चाहिए, लेकिन संभावना बहुत ही कम है कराने का, क्योंकि रिजल्ट जब तक फाइनल नहीं होगा तब तक डिस्ट्रिक्ट भी इस पर कुछ सोच ही नहीं रही है। अगर दो महीने के अंदर अंदर वो डिस्ट्रिक्ट का कराने का रहता, परीक्षा कराने का मन रहता, या फिर कुछ उनका हो चुका होता, सारी तैयारियाँ कंप्लीट हो चुकी होती, तो देखिए वो कुछ ना कुछ नोटिस वगैरह ज़रूर निकाल दिए होते, ठीक है। क्योंकि अभी बहुत कम टाइम बचा है जून में, तो नोटिस निकाल देना चाहिए था उनको, परीक्षा को लेकर के टाइम टेबल आ जाना चाहिए था। ऐसा कुछ अभी तक आया नहीं है। इसका मतलब इन दो महीनों में भी आपकी परीक्षा नहीं होगी, और अगस्त में तो कोई संभावना ही नहीं है। अगस्त पूरी जो है मेन स्टूडेंट की एग्ज़ाम होगी, उसके बाद जो है अगस्त के बाद आपको पता ही है कि एक महीने में सिर्फ मेन स्टूडेंट की एग्ज़ाम ख़त्म नहीं होगी, दो महीने तीन महीने तो लगेगा ही लगेगा, ठीक है। तो अभी आप लोगों का सोचना बहुत ही ज़्यादा जो है गलत है कि परीक्षा होगी नहीं होगी परीक्षा आप लोग की। अभी जैसे ही परीक्षा की कोई अपडेट आएगी आपको सबसे पहले मेरे चैनल के माध्यम से जानकारी मिलेगी, और वो भी सच्ची और सटीक जानकारी की मिलेगी, ठीक है। सबसे पहले वीडियो में बना दूंगी। तो आप लोग को क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, बेल आइकन को प्रेस कर लेना है, और उसके साथ साथ आप लोग को नीचे कमेंट सेक्शन में जा करके जो भी आप लोग का क्वेश्चन है वो आप पूछ सकते हैं, और वीडियो को लाइक भी कर देना है, ठीक है। तो संभावना जो है वो थोड़ी सी अभी जो है आप लोग को दो चार महीने पाँच महीने वेट करना पड़ेगा। रिजल्ट भी तब तक पूरी हंड्रेड परसेंट जो है अपडेट हो जाएगी, उसके बाद परीक्षा आप लोग की ली जाएगी। हाँ, परीक्षा जब आप लोग की ली जाएगी तो वो जल्दी से फास्टली एग्जाम ली जाएगी, मुझे ऐसा लगता है ले लेना चाहिए डिस्ट्रिक्ट को, और एग्ज़ाम फास्टली लेने के साथ साथ रिजल्ट भी जल्दी घोषित कर देना चाहिए, ठीक है। तो ये सारी अपडेट थी आप दोनों स्टूडेंट के लिए। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। चलिए इतना ही।